हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। और आज हम ब्लाउज में से बचे हुए टुकड़े, कुर्ती में से बचे हुए टुकड़े, जो वेस्ट क्लॉथ है उसका रीयूज़ करेंगे और दो न्यू आइडिया बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इसे फोल्ड किया है और फाइव इंचेस पे मैंने ऐसे मार्क कर लिया है, देख सकते हो आप। यहाँ पे हमने फाइव इंचेस पे मार्क किया है और फिर मैंने देखिए यहाँ पे एक सीधी लाइन बना दी है और यहाँ पे भी मैंने लाइन बना दी है, आप देख सकते हो। अब हम इसे कट कर लेंगे यहाँ से, तो टू बॉर्डर निकल के आ जाएंगे, ये देखिए। तो ये दोनों फाइव इंचेस के हैं और इसकी लंबाई देखिए ये तीनों है और लंबाई है सिक्सटीन इंचेस और यहाँ से फाइव इंचेस है तीनों बॉर्डर। अब हम इसे स्टिच करेंगे। देखिए ऐसे स्टिच किया दोनों को और फिर देखिए यहाँ पे मैंने नॉन वन लगाया है और देखिए थर्टीन इंचेस यहाँ से इसका नाप हुआ। इसे हम स्टिच करके जोड़ लेंगे। फिर यहाँ पे एक प्लेट ऐसे ले लेंगे बॉक्स की तरह। तो ये दोनों साइड हमने सेम प्लेट ले ली है और देखिए, और आपने भी ऐसे बचे हुए टुकड़ों से कुछ ना कुछ रीयूज़ बनाया है तो ज़रूर से बताना। और वीडियो देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल, सॉरी बहुत ही काम का है, तो आप ज़रूर वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पे हमने लेस को अटैच किया है। उसके बाद मैंने ट्वेल्व बाय टू इंचेस की ये दोनों स्ट्रिप लिए, दोनों साइड से फोल्ड किया, सेंटर से फोल्ड किया और स्टिच कर लिया है, आप देख सकते हो। इससे ना आप यहाँ पे अटैच कीजिए और हाँ सेंटर में आपको जितनी भी जगह रखनी है अपने अकॉर्डिंग रख लीजिए। और अब आपको यहाँ पे जिप अटैच करनी है, इसे ऐसे अटैच कीजिए और दोनों खोल दीजिए। तो दूसरी साइड भी आपको ऐसे ही अटैच करना है। तो ये हमारी जिप अटैच हो गई। अब आपको क्या करना है, प्रेस स्टिच कर लेनी है ताकि फिनिशिंग अच्छे से आ जाए। और अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे रनर डाल दीजिए जिप के अंदर। तो जिप के अंदर रनर डालना बहुत ही इजी है। उसका ओपन पार्ट है, वहाँ से जिप को अंदर डालिए और पीछे से खींच लीजिए, ठीक है। अब हम इसे कर लेंगे उल्टा। उल्टा करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टिच करना है साइड में। तो ये देखिए ये साइड में स्टिच हो गया और रेसे ना निकले इसीलिए मैंने ये वेस्ट नॉन ऊन की स्ट्रिप ली है जिसे हम ऐसे फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। और फ्रेंड्स अगर नॉन ऊन नहीं है तो दिक्कत की कोई बात नहीं है, आप राइस बैग, बुकरम जो भी आपके पास अवेलेबल है वो ले सकती हैं। और ऐसी प्यारी सी बैग बनकर रेडी हो गई है जिसे आप मंदिर भी ले जा सकती हैं, छोटी बेटियों को भी दे सकती हैं गिफ्ट में। ट्वेल्व बाय नाइन इंचेस का मैंने ये ब्लाउज का टुकड़ा बचा था उसे लिया है, दो पार्ट को स्टिच करके क्विल्ट किया है। नीचे मैंने नॉन वन लिया है। अगर नॉन वन नहीं है तो आप यहाँ पे राइस बैग बुकरम ले सकती हैं। अब देखिए यहाँ पे टू इंचेस पे हमने मार्क किया, सीधी लाइन की, और वन पॉइंट फाइव इंचेस पे हमने यहाँ पे मार्क किया है।
और 1.5 इंचेस पे यहाँ पे मार्क कर दिया और इसे ऐसे मिला लीजिए और शेप दे दीजिए। अब हम इसे कट कर लेंगे। यहाँ से भी आप कट कर लीजिए और नीचे से भी राउंड शेप दे दीजिए। अब जो दो पार्ट लिए थे उसमें दोनों को एक ही नाप से आप कट कर लीजिए। अब हम ए स्ट्रिप ले लेंगे ये, जिसकी लंबाई है सिक्स सेवनटीन इंचेस और चौड़ाई है थ्री इंचेस। आपको जितनी भी चाहिए उतनी रख सकते हैं, सिक्सटीन सेवनटीन अपने हिसाब से। इसके अंदर मैं नॉन वन डाल रही हूँ। आप शॉपिंग बैग का कपड़ा डाल के ऐसे फोल्ड करके हैंडल रेडी कर लीजिए तो ये सख्त बनेंगे। यहाँ पे अटैच कर लीजिए। ये दोनों काम हमारे हो गए हैं। अब आपको क्या करना है, ये दोनों स्ट्रिप लेनी है जिसका 12 बाय 3.5 इंचेस नाप है और इसे आपको यहाँ पे ऐसे रख लीजिए और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच कर लीजिए। अब एक्स्ट्रा जो है ना वो कट कर लीजिए। और हाँ, एक बात मत भूलना, अब यहाँ पे नोचिस ज़रूर से लगा दीजिएगा ताकि जब आप इसे सीधा करें ना तो फिनिशिंग बहुत ही प्यारी सी आएगी, नहीं तो झोल पड़ जाएगा। और ऐसी बैग आपने कभी बनाई है तो कमेंट करके शेयर करना ज़रूर, और इसमें न्यू आइडिया है तो भी बताना। अब देखिए 12 बाय 5 इंचज़ के दोनों उनके पार्ट लिए हैं। यहाँ पे सिंपल अस्तर ले सकते हैं, इसे फोल्ड करके ऐसे स्टिच कर लीजिए। फिर ना आपको इसे यहाँ पे अटैच करना है। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच कर लीजिए, यहाँ पे भी, और ये बनकर रेडी हो गया पॉकेट। अब हम यहाँ पे सेंटर में भी स्टिच करेंगे, अगर दो पॉकेट बनाने हैं तो। और यहाँ पे आपको जिप लेना है और स्टिच करना है। फिर कर लीजिए यहाँ पे प्रेस स्टिच। देखिए हैंडल को आपको पीछे धकेल के स्टिच करना है ताकि वो स्टिच में ना आ जाए। दूसरा पार्ट लीजिए, उसे भी स्टिच करें और फिर प्रेस स्टिच कर लीजिए। तो ये हमारे दोनों काम हो गए। इसके अंदर आप रनर डाल दीजिए और इस तरीके से पॉकेट बनाएंगे ना आप तो इसमें जिप कम यूज़ होगी और पॉकेट बहुत सारे होंगे, जिससे मिक्स नहीं होगा, आपका सारा सामान अच्छे से ऑर्गेनाइज होगा। और ये है बॉर्डर जिसका नाप यहाँ से फोर इंचेस है और लंबाई है इसकी ट्वेंटी सेवन इंचेस। ठीक है, तो अब बॉर्डर को कैसे अटैच करना है, तो ऐसे यहाँ पे रखिए, एक प्लेट ले लीजिए ऐसे और इसे स्टिच कर लीजिए। स्टिच हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए यहाँ से स्टार्ट करना है, यहाँ से लेके दूसरी साइड जिप है वहाँ तक स्टिच करना है। और अगर आपको एक्स्ट्रा लगे बॉर्डर तो आप कट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे ऐसे करके स्टिच कर लीजिए। अब इसे फोल्ड कीजिए और नीचे की ओर स्टिच कर लें। तो ये काम भी हमारा हो गया। कितनी फटाफट से हमारी सिंपल सी बैग बन रही है और लग रही है पार्टी वेयर। इसे यहाँ पे नॉन वन अटैच कीजिए ताकि कवर सिलाई अच्छे से हो जाए और फिनिशिंग एकदम अच्छे से और बिल्कुल रेडीमेड स्टाइल बैग लगे। तो दोस्तों ये दोनों आइडिया आपको कैसे लगे ज़रूर से बताना। मिलते हैं हम आपको ऐसे आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, वंदे मातरम।